दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। जो उत्तर पूर्वी दिल्ली है, जहां हिंसा और उपद्रव का तांडव पिछले तीन दिन से जारी है, वहां पर अब तक 21 लोगों के मारे जाने की खबर है। हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देखें तो ये संख्या और बढ़ जाए, लेकिन हम अभी फ़िलहाल 21 पर ही रुकते हैं क्योंकि 21 आधिकारिक तौर पे कंफर्म किया जा चुका है। सैकड़ों लोग घायल हैं। इनमें बताया जाता है कि 100 से ऊपर लोगों की स्थिति बहुत ख़राब है, यानी वो सीरियसली इंजर्ड हैं, यानी गंभीर रूप से वो घायल हैं। कितनी अजीब बात है दोस्तों, जिस दिल्ली का उदाहरण पूरे देश को दिया जाता है कि दिल्ली कितनी आधुनिक है, मेट्रोपॉलिटन है, लोग बस्तियां छोड़कर जा रहे हैं। और ये जो लोग जा रहे हैं, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि जो हमारे रिपोर्टर्स ने हमें सूचित किया है, जो खबर दी है उसके मुतल्लिक ये नहीं है कि सारी की सारी बस्तियां खाली हो रही हैं, लेकिन लोगों का एक हिस्सा ज़रूर जा रहा है। तो ये बहुत भयानक स्थिति है देश की राजधानी में। और दूसरी बात दोस्तों कि पुलिस आ, की तरफ से अब थोड़ी सी कड़ाई किए जाने की बात कही जा रही है, क्योंकि हाई कोर्ट ने और SUPREME COURT ने दिल्ली पुलिस की जो नाकामी है, दिल्ली पुलिस की जो काहिलपन है, दिल्ली पुलिस का जो एक तरह से जो आतताई थे, जो हमलावर थे, जिन्होंने दंगे की शुरुआत कराई, जिन्होंने उत्तेजक कार्रवाई की, कैसे दिल्ली पुलिस उन लोगों के साथ संलिप्तता उनकी थी, कैसे दिल्ली पुलिस उस पूरे के पूरे गिरोह को एक तरह से पैट्रोनाइज कर रही थी। जब ये बात सामने आई है और जिस तरह से कोर्ट द्वारा भी इस तरह से डांटा गया है पुलिस को, तब पुलिस ने थोड़ी सी कड़ाई करने का संकेत दिया है। लेकिन अभी हमने एक खबर अभी अभी देखी, वो ये थी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो अजीत डोभाल साहब हैं, उनको एक्टिव कर दिया गया है, क्योंकि अमित शाह साहब ने, जो देश के गृह मंत्री हैं, उन्होंने फिर से मीटिंग की जिसमें तमाम बड़े अफसरान को बुलाया गया, लेफ्टिनेंट गवर्नर को भी बुलाया गया, ARVIND KEJRIWAL साहब जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं उनको भी बुलाया गया। और इस तरह से आ, उसके बाद राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बीती रात यानी मंगलवार की रात देर रात वो निकल गए अफेक्टेड एरियाज़ का जायजा लेने। जैसे एक एक समय वो कश्मीर चले गए थे और लोगों के साथ वो प्लेट में खाना खाते हुए दिखाई पड़ रहे थे कश्मीरी लोगों से। क्या बातचीत हो रही थी कोई जानता नहीं। तो कल रात भी उन्होंने क्या किया कोई नहीं जानता, लेकिन उन्होंने एक बयान दिया है और वो बयान क्या है, उन्होंने कहा है कि हम किसी को बख्शेंगे नहीं, तो किसी को बख्शेंगे नहीं तो तीन दिन तो हो गया। KAPIL MISHRA जो आपकी पार्टी के सत्तारूढ़ दल के महत्वपूर्ण आजकल कार्यकर्ता बन गए हैं, सबसे मुखर चुनाव लड़े थे, चुनाव हार गए, लेकिन जो सबसे इस पूरे मामले में उत्तेजक कार्रवाई के जो एक तरह से जहां से शुरुआत होती है उस व्यक्ति का नाम है KAPIL MISHRA, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की? आपकी पार्टी के सांसद हैं, सत्ताधारी दल के सांसद हैं, देश के जाने माने क्रिकेट खिलाड़ी रहे हैं गौतम गंभीर, और वो ऐसा नहीं कि कोई आपकी राजनीति से, आपकी सियासत से वो उनका उनका कोई मतभेद है, कोई कॉन्ट्रडिक्शन है, बिल्कुल नहीं। उनके हमने और अतीत में और भी बयान देखे हैं जो बिल्कुल BJP और आरएसएस आरएसएस की जो विचारधारा है उसको एक तरह से इंडोर्स करने वाले बयान होते हैं। लेकिन गौतम गंभीर जैसे आदमी ने भी कहा कि कोई जो उत्तेजक भाषण देता है, जो भड़काता है दंगा, चाहे वो KAPIL MISHRA ही क्यों ना हो, उनके खिलाफ पार्टी कार्रवाई करे और सरकार कार्रवाई करे, प्रशासन कार्रवाई करे। तो ये बात वो कह रहे हैं। लेकिन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार केवल भाषण दे रहे हैं, भाषण देने का काम नेताओं को होना चाहिए। राष्ट्रीय सुरक्षा का सलाहकार का काम तो कार्रवाई की अनुशंसा करना है, कार्रवाई का आदेश देना है। क्यों नहीं KAPIL MISHRA को उन्होंने तत्काल उस उनके खिलाफ कार्रवाई का आदेश दिया प्रशासन को और अपनी सरकार से कहा, अप, आ, जो सत्तारूढ़ दल है जिससे वो काफ़ी नज़दीकी बताए जाते हैं, हालांकि वो कोई राजनीतिक दल के मेंबर नहीं हैं, लेकिन उनको कहना चाहिए था प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से कि इस पार्टी के नेता के बयान से ये अगर भड़की है बात तो इसकी छानबीन कराई जाए और जब तक छानबीन नहीं पूरी हो जाती तब तक उसको सस्पेंड किया जाए, उसको पार्टी से या तो बाहर किया जाए और उनकी तत्काल गिरफ्तारी की जाए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं। और दोस्तों दो बात और मैं करना चाहूँगा, एक वीडियो की, बल्कि दो वीडियो की मैं चर्चा करना चाहूँगा। एक वीडियो आ, कल से ही काफ़ी वायरल हुआ था और वो वीडियो ये था कि एक विदेशी जो न्यूज़ एजेंसी है उसके करस्पॉन्डेंट ने ये ये अपने अपनी आंखों के सामने देखा और उसको उन्होंने जारी किया, ऐसा बताया जाता है। मैं ऐसी किसी चीज़ की पुष्टि नहीं कर सका कि कर सकता कि वो व्यक्ति कौन थे, लेकिन वो वीडियो बहुत वायरल हो गया। और उसमें क्या था कि DELHI POLICE के जवान, जहां पर अनेक नौजवान लड़के घायलावस्था में पड़े हुए हैं और उन कोई उसमें चीख रहा है, कोई चित्कार रहा है, कोई कराह रहा है, और उनसे पुलिस के जवान बिल्कुल बजरंगी बनकर, बजरंगी मतलब बजरंग दली बनकर उनसे कह रहे हैं कि तुम वंदे मातरम गाओ, और डंडे चलाते हुए कह रहे हैं जनगण माओ, जनगण मन गाओ, आजादी के नारे लगाओगे, और एक तरह से डंडे हाँक रहे हैं घायलों पर, जिनके जिनके कपड़े कपड़े खून से सने हुए हैं, जिनके सर फटे हुए हैं। कोई कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं।
अच्छी तरह गान।
जिस वक्त उन लोगों को अस्पताल ले जाए जाने की जरूरत थी, उस वक्त उनसे राष्ट्रगान और वंदे मातरम गवाने की अजीब बेचैनी दिखाई जा रही है। ये कौन सी राष्ट्रभक्ति है? और वो भी पुलिस। मैं समझता हूं कि अगर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार सचमुच कहते हैं कि हम किसी को बख्शेंगे नहीं, तो सबसे पहले KAPIL MISHRA के बाद इन पुलिस वालों को तत्काल निलंबित करना चाहिए, इनको बर्खास्त करना चाहिए, इनकी गिरफ्तारी की जानी चाहिए, क्योंकि ये जनगण मन के खिलाफ हैं, ये वंदे मातरम के खिलाफ हैं, ये देश के खिलाफ हैं, ये कानून के खिलाफ हैं। और एक दूसरा वीडियो भी उजागर हुआ है जब एक उपासना स्थल पर, एक खास मजहब के लोगों के उपासना स्थल पर कुछ तीन चार लड़के ऊपर चढ़ करके और झंडा लहरा रहे हैं। कोई तिरंगा लहरा, लहरा रहा है, कोई भगवा लहरा रहा है। ये अजीब तरह का हाल है। और मजे की बात है कि शुरू में हम लोगों को लगा कि शायद ये वीडियो फेक हो। मैंने अपने पूरे जीवन में न तो फेक वीडियो हमने सर्कुलेट किया और न तो हमने कभी उस पर कोई टिप्पणी करने की कोशिश की। लेकिन जब आल्ट न्यूज़ ने और दूसरी और कई एजेंसियों ने इसको ऑथेंटिकेट किया है, जब इनकी पुष्टि की है कि नहीं ये जोड़ घटाव इसमें नहीं है, ये वीडियो सही है, तब मैंने आज आपके सामने इन वीडियोस की चर्चा की है।
भगवान भगवान। मतलब कुछ भी मतलब धर्म को लेके कुछ भी हो रहा है। कुछ भी कर रहे हैं हमारे यहाँ तो भैया। हमारे यहाँ तो सब तोड़ दिया। महाराज हमारे यहाँ तो भाई।
तो दोस्तों, देश की राजधानी में ये हाल है और ये उस वक्त का हाल है जब दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क के राष्ट्रपति भारत में मौजूद थे, यानी कल की बात है या हो सकता है परसों रात की बात हो, लेकिन ये पिछले दो दिनों की बात है। अब आप क्या कीजिएगा? तो ये एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या ये जानबूझकर कराया जा रहा था ताकि पूरी दुनिया को, अमेरिका को मालूम हो एक खास ढंग की बात, और वो खास ढंग की बात ये कि गुनाहगार समाज के कुछ ऐसे लोग हैं जिनको हम आ, कंट्रोल करने के लिए कड़ी कार्रवाई कर रहे हैं। आज एक बहुत बड़ी घटना घटी है दोस्तों, प्रशासनिक विफलता के बाद। वो ये है कि DELHI HIGH COURT और SUPREME COURT ने कुछ पहलकदमी ली है। हाई कोर्ट ने जो कहा है वो बहुत महत्वपूर्ण है। हाई कोर्ट ने आज कल बीती रात लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास उन्होंने कार्रवाई शुरू की एक पिटीशन पर, क्योंकि ये रिपोर्ट मीडिया के जरिए बाहर आई थी कि कैसे जो घायल किए गए लोग हैं, जिनको दंगाइयों ने, जो पुलिस के प्रोटेक्शन में कई जगह जो जाते हुए दंगाई दिखाई देते हैं, बिल्कुल साफ-साफ वीडियो है, पुलिस इसको इनकार नहीं कर सकती कि पुलिस और जो अटैक करने वाले लोग हैं, जो अजीब अजीब तरह के नारे लगाते हुए आगे बढ़ रहे हैं, उनके साथ पुलिस खड़ी है, उनको उनको पुलिस एक तरह से पेट्रोनाइज कर रही है, उनको प्रोटेक्ट कर रही है। तो जब ये बात आई कि लोग जो घायल हैं, बहुत बुरी तरह घायल हैं, मर सकते हैं, उनको अस्पताल पहुंचाने के बजाय अस्पताल नहीं जाने दिया जा रहा है। कुछ लोग छोटे-छोटे अस्पतालों में हैं जो स्थानीय स्तर पर थे, जिनके पास सुविधा नहीं थी, दवा नहीं थी, डॉक्टर ठीक से नहीं थे, उन्होंने भी रिकमेंड किया प्रशासन को कि कृपया हमारे छोटे से हॉस्पिटल से इनको बड़े हॉस्पिटल में भर्ती किया जाए, क्योंकि ये मर सकते हैं, इनको अभी बचाया जा सकता है। लेकिन जब एम्बुलेंसेज आने लगी तो एम्बुलेंसेज को रास्ते में रोक लिया गया। कई जगह लोगों को रास्ते में रोका गया। आपको याद है ये पैटर्न, ये कहां से शुरू होता है? ये जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से शुरू होता है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के गेट पर जब लड़के और लड़कियां कैंपस के अंदर, हॉस्टल के अंदर रॉडधारी, जो नकाबधारी लोग थे, इनके द्वारा जब लहूलुहान कर दिए गए थे और जब वहां की छात्र संघ की अध्यक्ष सहित तमाम लोगों को हॉस्पिटल ले जाए जाने की जरूरत थी, तो सत्ताधारी दल के समर्थक छात्रों का एक गुट और अजीब तरह से बाहर से आए हुए कुछ लोग गिरोह बनाकर एम्बुलेंसेस के पहिए, उनके उनके टायर पंचर कर रहे थे और जाने नहीं दे रहे थे। बड़ी मशक्कत हुई एम्बुलेंस वालों को बड़े अस्पतालों के उन, उन, उनको उनको अस्पताल ले जाने में। ठीक उसी तरह का बड़े पैमाने पर जेएनयू में यह प्रयोग छोटे पैमाने पर किया गया और बाहर उत्तर पूर्वी दिल्ली में यह बड़े पैमाने पर किया गया। लगातार सहयोग, लगातार एक खास ढंग के लोगों द्वारा, खास ढंग के गिरोहों द्वारा अस्पताल की एम्बुलेंसेस को रोका गया। तब साढ़े बारह बजे रात को DELHI HIGH COURT के दो न्यायमूर्तियों ने उनको सैल्यूट किया जाना चाहिए, न्यायमूर्ति एस मुरलीधर और न्यायमूर्ति अनूप जे भवानी भंभानी। इन लोगों ने एक पिटीशन, जो पिटीशन वकील सुरूर मंडेर ने किया, किया था, दाखिल किया था, उसकी सुनवाई पर उन्होंने कहा कि हर हालत में जो पूर्वोत्तर दिल्ली है उसमें जो हिंसा हुई है उन लोगों को सुरक्षित निकालकर सरकारी अस्पतालों में ले जाने और उनका तत्काल उपचार करने की व्यवस्था की जाए। और आज अभी अभी पता चला है हाई कोर्ट के इनिशिएटिव पर सरकार ठप है, सरकार कुछ नहीं कर रही है, लेकिन हाई कोर्ट ने एक इनिशिएटिव लिया है और उन्होंने पूछा उन्होंने पूछा दिल्ली पुलिस से आज कि कि KAPIL MISHRA के बयान के बारे में आप जानकारी दीजिए, क्या ये बात सही है कि उन्होंने ऐसा ऐसा किया? तो पुलिस ने जो आज हाई कोर्ट में कहा, ये लेटेस्ट रिपोर्ट है, इस पर और विस्तार से बहुत सारी सूचनाएं जल्दी आ जाएंगी कि उन्हें इसकी कोई जानकारी नहीं है।
और हाई कोर्ट ने तब उनको झाड़ लगाई और कहा कि आर यू सीरियस? इसके बाद पूरा ब्यौरा आने का हमें इंतजार करना चाहिए। तो ये हालत है दोस्तों इस वक्त। और SUPREME COURT ने एक और महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन दिया है, हालांकि उन्होंने पिटीशन को उस पर रेगुलर सुनवाई से इनकार किया, लेकिन SUPREME COURT ऑफ इंडिया ने कहा है कि राष्ट्रीय राजधानी में हिंसा की घटनाओं को जिस तरह से हुई हैं वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और जिस तरह से पुलिस की निष्क्रियता पर उन्होंने कहा कि अगर कोई भड़काने वाला बयान देता है तो पुलिस को आदेशों का इंतजार नहीं करना चाहिए था, उनको कानून के अनुसार कार्रवाई करनी चाहिए थी। तो आखिर दिल्ली पुलिस किसके आदेशों का इंतजार कर रही थी? क्या सरकार के, सरकार में बैठे हुए लोगों के? ये एक बड़ा सवाल आपके सामने मैं छोड़े जाता हूं दोस्तों। और आज की जो सबसे आखिरी बात जो मैं आपके सामने करना चाहता हूं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL और उनके मंत्रिमंडलीय सहयोगी और उनकी पार्टी के तमाम नेता जो पिछले दिनों दिल्ली में बहुत थम्पिंग मेजॉरिटी, बड़े बहुमत के साथ सरकार में आए हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को हराया था और उन्होंने कहा था कि हम इस चुनाव को जीतने के बाद केंद्र और दिल्ली की सरकार मिलकर दिल्ली को सुंदर बनाएगी, वर्ल्ड क्लास सिटी बनाएगी। लेकिन हमने देखा कि चुनाव जीतने की कुछ ही दिन बाद ये जो घटना घटी है, आ, वो दिल्ली कितनी सुंदर बन रही है, दिल्ली की कितनी वर्ल्ड क्लास बन रही है, ये सब हम देख रहे हैं। लेकिन हमारा सवाल आज ये नहीं है कि दिल्ली वर्ल्ड क्लास बन रही है कि नहीं बन रही है, बनेगी कि नहीं बनेगी। आज हमारा सवाल दोस्तों यह है कि केजरीवाल साहब की सरकार और उनकी पार्टी जो दिल्ली में जनाधार के मामले में सबसे बड़ी पार्टी है, कांग्रेस और BJP से भी बड़ी पार्टी है, क्या उसे इंटरवीन नहीं करना चाहिए था? क्या उन्हें हालात में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए था? उनके तरफ से आतिशी मार्लेना का मैंने एक बयान देखा जो उनकी विधायक हैं, उन्होंने कहा कि केंद्र के हवाले कानून व्यवस्था है, इसलिए हम लोग इसमें क्या कर सकते थे। उन्होंने टेलीविजन में बातचीत करते हुए ये बात कही। उनके और नेताओं ने भी कहा कि जहां पर इतनी हालत स्थिति खराब है, इतना तनावपूर्ण है, दोनों तरफ से ये हो रहा है वो हो रहा है, ऐसी स्थिति में कैसे कोई जा सकता है। ये ऐसे लोग अगर जो सत्ता में है अगर बात करते हैं तो ये हंसने लायक नहीं, रोने लायक बात है। इन्हें मालूम नहीं है कि किस देश के ये रहने वाले लोग हैं। ये जिस आंदोलन से निकले हैं, इनके एक नेता हुआ करते थे अन्ना हजारे, आजकल शायद अपने गांव में बैठे हैं। वो महात्मा गांधी की तरह बात करते थे कि उनको लोग कहा भी करते थे कि ये दूसरे तीसरे गांधी हैं। महात्मा गांधी ने अपने पूरे जीवन में राइट्स, सांप्रदायिक दंगों, उपद्रवों, इस तरह की हिंसा, माइंडलेस मिलिटेंसी की मुखालफत करते हुए वो इलाकों में चले जाते थे।
लोगों को शांत करने के लिए अकेला आदमी कुछ एक लोगों को लेकर अंदर पहुंच जाता था बस्ती में और लोग चुप हो जाते थे, लोग हिंसा उपद्रव रोक देते थे। क्या उस तरह का नैतिक साहस आप में नहीं है? फिर गांधी जी का नाम क्यों लेते हैं आप? और दूसरी बात कि ठीक है आप गांधी नहीं है, आप गांधी की तरह नैतिक साहस आपके पास नहीं है, लेकिन हमारा ये सवाल आपसे है कि आपने हजारों कार्यकर्ताओं के साथ अगर दिल्ली पुलिस कुछ नहीं कर रही थी, अगर सत्ताधारी दल कुछ नहीं कर रहा था केंद्रीय स्तर पर, तो आपने शांति मार्च क्यों नहीं निकाला? आप कहते हैं कि नहीं वहां तो निषेधाज्ञा लागू थी, 144 लागू था। 144 के बाद जब सैकड़ों लोग दंगा उपद्रव हिंसा कर रहे हैं, उनके लिए अगर पुलिस नहीं रोक रही है तो दिल्ली के मुख्यमंत्री को कैसे रोक, रोक सकती थी पुलिस शांति मार्च करने से? और मेरा तीसरा सवाल कि मेरे पास और आप सबके पास दोस्तों वीडियो जैसे आए हैं जब इन मोहल्लों से दो दो सौ, एक एक सौ, पचास पचास लोगों की भीड़ निकल रही है, आगे आगे कुछ लोग चल रहे हैं तिरंगा लेकर और कह रहे हैं कि हम अपनी बस्ती में दंगा नहीं होने देंगे, हिंदू मुस्लिम एक हैं, भारत की एकता एक है। ये शांति मार्च निकालने वाले छोटे सिपाही कौन हैं? ये छोटे छोटे कार्यकर्ता कौन हैं? तो आम आदमी अगर शांति मार्च का इनिशिएटिव ले सकता है तो आप महात्मा गांधी की समाधि पर जाकर के प्रार्थना सभा करते हैं तो महात्मा गांधी के रास्ते पर आप शांति मार्च क्यों नहीं कर सकते? आपने गणेश शंकर विद्यार्थी का नाम सुना है? गणेश शंकर विद्यार्थी एक महान कार्यकर्ता और एक महान पत्रकार थे। कानपुर के कुख्यात दंगे को रोकने के लिए वो शहीद हो गए थे। तो केजरीवाल साहब और केजरीवाल साहब के पार्टी के समर्थक, जिस प्यार से, जिस इज्जत के साथ दिल्ली की जनता ने आपको इतना बड़ा बहुमत दिया, आप निस्संदेह इस घटनाक्रम में उसको अपमानित कर रहे हैं। आप उसके साथ न्याय नहीं कर रहे हैं। आप सोचिए और गांधी जी को याद करते हुए सोचिए। यह कहा जा रहा है कि सरकार कुछ भी उठा नहीं रखेगी, ये केंद्र सरकार के लोग कह रहे हैं, लेकिन हम यही तो जानना चाहते हैं कि अहमदाबाद के एक विशाल स्टेडियम में इतनी जबरदस्त सुरक्षा, पूरे के पूरे गुजरात में इतना सुरक्षा बंदोबस्त शानदार, दिल्ली एयरपोर्ट से आगरा एयरपोर्ट, अहमदाबाद एयरपोर्ट, यहां तक कि दिल्ली के तमाम उन इलाकों में जहां जहां ट्रंप साहब को जाना था, क्या शानदार सुरक्षा बंदोबस्त था। जिन इलाकों में ट्रंप साहब को नहीं भी जाना था, साउथ दिल्ली से लेकर और अन्य इलाकों में जबरदस्त पुलिस बंदोबस्त हमने देखा। लेकिन जिन इलाकों में लोगों का, लोगों को मारा जा रहा है, लोगों की बस्तियां जलाई जा रही हैं, घर, टायर के पूरी की पूरी मार्केट, बाजार, कपड़े की दुकानें, स्कूल, उपासना स्थल तोड़े जा रहे हैं, वहां के लिए आपके पास पुलिस नहीं है। और वहां पुलिस है भी तो वो क्या कर रही है? वो हाथ पर हाथ धरे बैठी है या दंगाइयों बलवाइयों के साथ वो घूम रही है, डंडे बजा रही है, पत्थर इकट्ठा करवा रही है पत्थरबाजी के लिए। तो ये जो बातें हैं, मुझे लगता है कि ये सच्चाई आईने की तरफ बिल्कुल साफ है। दोस्तों, ये जो आज का घटनाक्रम है, अब देखना है कि हाई कोर्ट और दिल्ली मैन SUPREME COURT ऑफ इंडिया की जो एक पहल हुई है, उसके बाद क्या पुलिस पर कोई इसका असर पड़ता है या नहीं पड़ता है। लेकिन अंत में हम यही कहेंगे कि जिस तरह से आगजनी हुई है, जिस तरह से लूट हुई है, उसमें बशीर बद्र की ये जो कविता है उसको याद करना चाहिए। पूरी लंबी कविता पढ़ने के बजाय मैं सिर्फ दो पंक्तियां पढ़कर अपनी बात खत्म करता हूं कि लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।